अखलेश यादों ने एक बार फिर से ऐसी चाल चल दी है जिसमे बिजेपी बुरी तरह से फस गई है बिजेपी की ही रणनीत से उसे पठखनी देने के लिए अखलेश अब पुरी तरह से तयार है अखलेश यादों ने इस उपचुनाओं में नौ में से चार सीटों पर मश्टा उमिद्वार उतारे हैं मतलब एक तिहाई से भी जादा सीटें महिला उमिद्वार को दे दिया है एक वक्त था जब लखनों गेस्टाउस कान के बाद समाजवादी पार्टी को महिला बिरोधी पार्टी बताये जाता था लेकिन अखलेश यादों इस चभी को हमेश्या के लिए मिटा देना चाहते हैं महिलाओं के लिए पार्टी के द्वार पूरी तरग खोल देला चाहते हैं अखलेश जानते हैं कि महिला ओटर्स के कारड़ी बिजेपी अब तक सत्ता में बनी हुई है ऐसे में अगर बिजेपी को हराना है तो उसके रणनीती को ही यूज करना होगा और अखलेश यादो वही कर रहे हैं अखलेश यादो महिला ओटर्स को अपने पाले में नाने के लिए बेताब हैं और अखलेश जानते हैं कि एक बार महिला ओटर्स उनके साथ आ गई तो फिर पूरे परिवार के सदस उनके साथ आ जाएंगे और उनकी राह आसान हो जाएगी वैसे भी UP उपचुनाओ को सत्ता के सिमी फाइनल के रूप में देखा जारा है अखलेश यादो लोग सभाचुनाओ में UP में विजेपी को करारी मात दे चुके हैं इस जीत ने उनमें सबर्दस्त उत्सा भरा है और राजनितिक पंडिक भी मान रहे हैं कि इसका फाइदा अखलेश यादो को उपचुनाओ में मिल सकता है अगर अखलेश 9 में से 5 सीटे भी जीत लेते हैं तो ये उनकी बहुत बड़ी जीत मानी जाएगी जबकि विजेपी की बहुत बड़ी करारी हार मानी जाएगी यही वज़ा है कि अखलेश यादो बहुत ही सधादाओं खेल रहा है उन्हें मालूम था कि इस बार महिलाओं को अपने पाले में लाना जरूरी है तो इसलिए उन्होंने 9 में से 4 सीटे महिलाओं को दे दी और वो जानते हैं कि ये वो समय है जब मुझे विजेपी को पटकनी देनी है बिजेपी को रोकना है तो कई नगय बिजेपी की रणनिती को अपनाना होगा और उनको उनहीं की रणनिती के जरीए मात देना होगा अखलेश्या तो आप देखिए कि लोगसभा चुनाओ के बाद से ही उनके राजनिती में बहunu कर आइए और साथ साथ या ऐसी स्टेट जी जो एक अलग अखलेश्यादों को चुनाओं में रख रही है जैसे महिला ओटर्स को लेकर जिस तरीके से इस बार उन्हों ने उन्हें साधने की कोशिस किये ऐसा अखलेश्यादों पहले कभी नहीं किये थे इसका मतलब है कि अखलेश्यादों ने अपनी राजनीती को कही न कहीं एक नया कलेवर दिया है और इसका फायदा समाजवादी पार्टी को मिल रहा है क्या आपको भी लगता है कि समाजवादी पार्टी राजनीती में एक नया तेवर और एक नया कलेवर के साथ आगे बढ़े है अगर हाँ तो कमेंट में बताईए मिलते अगले वीडियो में नमस्कार